Hey guys, welcome back. आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि आपके pimples, दाने और उसके दाग कैसे कम हो सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि इस रेमेडी को बनाना कैसे है। मैंने इस रेमेडी के लिए पतंजलि का aloe vera gel use किया है। अगर आपके पास नेचुरल एलोवेरा का प्लांट है तो आप उसमें से भी एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। एलोवेरा हमारे चेहरे को मॉइस्चराइज करता है। एलोवेरा में हीलिंग प्रॉपर्टीज होता है जो कि हमारे डैमेज स्किन को रिपेयर करता है। फेस पर जो डार्क स्पॉट्स या पिंपल के मार्क्स होते हैं उसे भी कम करता है। मैंने ये हल्दी पाउडर घर में बनाया है और ये 100% प्योर है। अगर आप चाहते हैं कि आप घर में हल्दी पाउडर बनाएं तो आप कुछ खड़ी हल्दी मार्केट से खरीद कर उसे मिक्सी में ग्राइंड करके पाउडर बना सकते हैं। ध्यान रखें कि आप मार्केट वाली हल्दी नहीं यूज करें क्योंकि उसमें काफी मिलावट होता है। हल्दी में एंटीऑक्सीडेंट, एंटी इंफ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज होती हैं जो हमारे पोर्स को टारगेट करती हैं, जिससे हमारी स्किन के दाग धब्बे और pimples, एक्ने कम हो जाते हैं और ये हमारे चेहरे को साफ करता है, जिससे कि और पिंपल्स, दाने नहीं निकलते हैं। नीम में antiseptic, antibacterial, anti inflammatory, anti fungal और भी बहुत सारी ऐसे प्रॉपर्टीज होती हैं जिससे कि आपकी skin infection, rashes, acne, allergies, pimples दूर हो जाती हैं। नींबू में ब्लीचिंग प्रॉपर्टीज होता है जिसके रेगुलर यूज से दाग कम हो जाते हैं और साथ ही ये स्किन का कलर लाइट कर देता है। इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले आप ऐड कीजिए 1 टेबलस्पून aloe vera gel. फिर इस पैक में डालिए आप 1 टेबलस्पून lemon जूस। फिर ऐड करना है थोड़ी सी हल्दी और फिर neem powder. सारे ingredients आप अच्छे तरीके से ऐड करने के बाद मिक्स कर लें और इसकी कंसिस्टेंसी कुछ इस तरीके की होनी चाहिए। ये ज़्यादा रनी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा थिक भी नहीं होना चाहिए। इस पैक को लगाने के पहले आप ध्यान रखें कि आपका चेहरा पूरी तरीके से साफ है। आप अपने चेहरे को नॉर्मल पानी से भी धोकर साफ कर सकते हैं। इस पैक को बनाने के बाद आपको इसे 2 से 3 मिनट के लिए छोड़ना है, उसके बाद ही इसे लगाना है। इस रेमेडी को आपको हफ्ते में कम से कम 4 से 5 दिन तक लगाना है। आपको एक हफ्ते में ही विजिबल रिजल्ट दिख जाएंगे और बेस्ट रिजल्ट के लिए आप इसे 1 महीने तक लगाएं। इस पैक को लगाने के बाद आपको 15 मिनट तक इंतजार करना है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये पैक पूरी तरीके से सूख चुका है। अब इसे आपको सिर्फ नॉर्मल पानी से अपने चेहरे को धो लेना है। अगर आपको इस तरीके के वीडियोस अच्छी लगती हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को ढेर सारा लाइक दें, नोटिफिकेशन बेल दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरी सारी अपडेट मिलती रहे।